नमस्कार, न्यूज़ क्लिक के इस वीडियो में आपका स्वागत है। Manipur के बेहद चिंताजनक हालात और वहाँ खास तौर से महिलाओं के साथ हुई बेहद शर्मनाक घटना के बाद भी प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi संसद में इस विषय पर बोलने को तैयार नहीं हैं। स्थिति यहाँ तक आ गई है कि विपक्षी दलों को सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लेकर आना पड़ा है।
माननीय सदस्यगण, मुझे सदन को सूचित करना है कि मुझे श्री गौरव गोगोई से नियम 198 के अंतर्गत मंत्रिपरिषद में अविश्वास प्रस्ताव प्राप्त हुआ है।
आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि अविश्वास प्रस्ताव क्या है, यह कब और क्यों लाया जाता है, मौजूदा विपक्ष के पास संख्या बल नहीं होने के बावजूद भी यह प्रस्ताव क्यों पेश किया गया है।
ग्यारह महीने से जारी किसान आंदोलन की आखिरकार जीत हुई है।
एलपीजी सिलेंडर पचास रुपए और महँगा हो गया है।
बिहार की राजनीति में बड़ा फेरबदल देखने को मिल रहा है।
मैरिटल रेप पे कोर्ट का ये बयान।
नरेंद्र Modi की सरकार के पास Lok sabha में फिलहाल 322 सांसद हैं, जिसका मतलब यह है कि अविश्वास प्रस्ताव पास नहीं होगा। तो फिर क्यों विपक्ष यह प्रस्ताव ला रहा है? विपक्ष अभी तक रूल दो सौ सड़सठ के तहत बहस की मांग कर रहा था, जिसके तहत Manipur पर एक लंबी और डिटेल्ड चर्चा की जा सकती थी, लेकिन सत्ता पक्ष रूल 176 पर अड़ा था, जिसमें सिर्फ ढाई घंटे मिलते हैं। यही कारण है कि विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लेकर आया है। अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है? अविश्वास प्रस्ताव यानी No confidence Motion, जब सरकार सदन में अपना विश्वास खो चुकी होती है या फिर अल्पमत में होती है, तब विपक्ष इसे लेकर आता है। इसके तहत बहस होती है, जिसके बाद वोटिंग में सरकार को अपना बहुमत साबित करना होता है। संविधान का अनुच्छेद 118 कहता है कि संसद के दोनों सदन कार्यवाही के लिए अपने-अपने नियम बना सकते हैं। इसी के तहत Lok sabha का नियम एक सौ अट्ठानबे है, जिसके तहत अविश्वास प्रस्ताव लाने की व्यवस्था है। इसकी प्रक्रिया को बहुत आसानी से समझा जा सकता है। जैसे कोई सांसद लिखित नोटिस स्पीकर को देता है,
मुझे सदन को सूचित करना है कि मुझे श्री गौरव गोगोई से नियम 198 के अंतर्गत मंत्रिपरिषद में अविश्वास प्रस्ताव प्राप्त हुआ है।
फिर स्पीकर को इसे पढ़कर सदन में पूछना होता है कि कितने सांसद अविश्वास मत या विश्वास मत के पक्ष में हैं।
मैं उन सदस्यों से जो इस प्रस्ताव की अनुमति दिए जाने के पक्ष में ये अनुरोध करता हूँ, वो अपने स्थान पर खड़े हो जाएँ।
अगर 50 या उससे ज्यादा सांसद कह दें कि वो अविश्वास प्रस्ताव के समर्थन में हैं, तो स्पीकर इसे मंजूरी दे देता है।
इस प्रस्ताव की अनुमति दी जाती है।
फिर स्पीकर एक तारीख तय कर देता है और उस दिन चर्चा के बाद वोटिंग हो जाती है।
मैं सभी दलों के नेताओं से चर्चा कर कर और नियमों के तहत उचित समय पर चर्चा करने की तिथि से आप सबको अवगत करा दूँगा।
इसका सीधा सा मकसद सरकार को सदन में अकेला साबित करना है, लेकिन मौजूदा वक्त में विपक्ष का मकसद प्रधानमंत्री को सदन में बोलने के लिए मजबूर करना है।
मौजूदा सरकार सदन में Manipur पर चर्चा करने से बच रही है और इसीलिए विपक्ष को अविश्वास प्रस्ताव लाना पड़ा। Manipur से आ रही खबरें न सिर्फ विपक्ष को बल्कि देश की जनता को भी विचलित कर रही हैं, जिसका सबूत है देश के कई हिस्सों में हो रहे विरोध प्रदर्शन। पूरा सरकारी तंत्र स्थिति को काबू कर पाने में असमर्थ दिखाई दे रहा है। जब देश के एक राज्य में दो महीने से ज्यादा से हिंसा फैली हुई है और उसका कोई समाधान नहीं हो रहा है, तो जाहिर है कि राज्य और केंद्र दोनों सरकारों की जवाबदेही बनती है। गौरतलब है कि केंद्र और राज्य दोनों ही जगह BJP के नेतृत्व वाली सरकारें हैं। सुप्रीम कोर्ट तक ने Manipur में दो महिलाओं के साथ हुई जघन्य हिंसा पर सुओमोटो संज्ञान लिया है। देश की सदन की जिम्मेदारी बनती है कि इस गंभीर विषय पर चर्चा करें, लेकिन सरकार की तरफ से ऐसा होता नहीं दिखाई दे रहा। दूसरी ओर लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहे जाने वाले मीडिया की मुख्यधारा इतने गंभीर विषय पर चर्चा नहीं कर रहा और मुख्यधारा के मीडिया या जिसे कई लोग कॉरपोरेट मीडिया भी कहते हैं, उसमें पिछले कुछ वर्षों में विपक्ष की आवाज को उसकी जगह नहीं मिल रही। ऐसे में विपक्ष के पास सरकार से सवाल पूछने और साथ ही अपनी बात रखने का सबसे सशक्त जरिया है सदन। इसलिए सरकार और ख़ास तौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi से सवाल करने, उन्हें जवाब देने पर मजबूर करने और इस पूरे प्रकरण की जवाबदेही तय करने के लिए विपक्ष ने अविश्वास प्रस्ताव का रास्ता अपनाया। न्यूज़ क्लिक के ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।